देखिए आज हम तिल का पेड़ा बनाएंगे बहुत जटबट बन जाता है और आपको बनाने में बहुत ज्यादा टाइम नहीं रहेगा 15-20 मिनट में ये तिल का पेड़ा बन के तयार हो जाएगा दिखिए ये 1500 ग्राम तिल है ये मिल्क मेड है मिल्क मेड लिया है हमेने और ये घी है दो एक चमच ये काजू है ये थोड़ी सी लाइची है और ये किशमिश है अब आएए हम बनाते हैं कि ये कैस पर हमने पैन रख दिया है अब इसमें हम तिल डाल कर एक चमच गी डालेंगे हां ज्यादा नहीं डालना है आप चाहे तो इसको ड्राई भी रोस्ट कर सकते हैं अब इसमें तिल डाल लेंगे तिल डालके हम भून लेंगे इसको फिल को ये जब अच्छी तरह से भून जाए तो हम मिक्सी में डालकर इससे थोड़ा दरदरा पीस लेंगे महीन बिल्कुल नहीं करेंगे बस एक बार ही चलाएंगे एक से दो बार चलाएंगे और इसको हम दरदरा पीस लेंगे ये हमारा भून के तयार हो गया है थिल हमने जैसे कि हमने बताया था कि इसको दरदरा पीस लेंगे ये दिछे ये दरदरा हमने पीस लिया है थोड़ा सा पीसना है और अब हम इसे वापीस फिल पाइंगे जालेंगे अब इसको फिर से हम पॉन करेंगे और इसकी बाद हम इसमें ये थोड़ा सा ये दिखें शिए मिल्कमिट पाउडर जी बिए मिल्कमिट तो इसमें हम चाहर के में मिल्कमेट कॉलर डाल दिये और इसके बार इसमें थोगा सा कुष्मिष डाल देंगे नियुक्ति रुप्स्मिष गयाज के फ्लंग के बन जाएं जाएं खाल दिये और अ यह पाजू डाल दिये बहुँष्मिष ऊपर से लगाने के लिए भी रखेंगे दियुक्ति यायाईचि का पाउडर डालेंगे देखिए यह लाइची के पावडर थ्वा से डालेंगे खुश्बू के लिए यह बहुत जल्दी बन जाता है अब हम इसको मिला लेंगे अब देखिए अब यह मिश्राण हम त्यार कर चुको है अब इसको हम थोड़ा सा ठंधा करेंगे तो एक दूसरे बोल में निकालके इस इसे 15-20 मिट के लिए हम फ्रीज में रखेंगे जब यह हमारे ठंधा हो जाएगा फिर उसके हम छोटे-छोटे पेड़े बना लेंगे पूरी तरह से निकालकर अब हम इसे फ्रीज में रख देंगे ठंधा होने के बार यह अच्छे से बस से निकाल लिया है और फ्रीज से इसे निकालने के बार अब हम हाथ में थोड़ा सा घी लगा कर और इसके छोटे-छोटे पेड़े बना लेंगे देखिए यह इस तरह से यह हमारा पेड़ा बनके बिल्कुल तयार हो गया है इसमें बिल्कुल भी समय नहीं लगता है 15-20 मिनट में इस पेड़े को हम जटबट बना सकते हैं और यह सबको पसंद आएगा आप ट्राइक बढ़ रूर कीजिएगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो लाइक शेर और सब्सक्राइब पढ़ना नहीं पूले थेंक्यू